स्वेंट आइ इस प्रचल करते रहे कि शिक स्वर्च्ट सेच करते हैं, विवेंट बॉब क्या है कि 64329 लो दिवार्च बैदे बाई इस सूर्टन नंबर विल वार दिवादि आ नंबर 175 114 को 213 है एस ट्री सर्च्टेस्वू रिमांडर् सिवाइजर इस क्वेशन क्या कह रहा है कि 64329 नंबर को किसी एक certain value से divide किया जाता है किसी एक number से divide किया जाता है तो जो हमें successive remainder बचते हैं सबसे पहले क्या remainder बचता है 175 बचता है फिर 114 बचता है फिर 213 बचता है और हमसे क्या कह रहा है कि डिवाइजर बताईए कि क्या है किस वैलू से भाग दी जा रही है तो यह यह तीन संख्याएं सक्सेस्व रिमेंडर के रूप में आ रही है तो हम इस क्वेशन को सॉल्व करने के लिए कैसे करेंगे कि 64329 को किसी एक वैलू से डिवाइड किया गया माल लिजे वो एक्स वैलू थी तो सबसे पहले जो यहां कोई भी वैलू आई हो माल लिजे यह डैस डैस करके मैं बता रहा हूं आ दो हों यहां तीन वैलू कोई भी आई हो तो हम हम यह आया यहां पर also नीचे आ गया और फिर जो तीन वैलू आई होगी उससे डिमेंडर की आया 114 नाइट फिर आहा और फिर यहां पर कोई वैलू होगी और रिमेंडर की आया 213 last में remainder आया तो यह इस तरीके से x से divide करने पर इस तरीके से remainder आ रहा है तो अगर हमें यहाँ पर find out करनी हो कि यहाँ पर जो यह value रही होगी वो क्या होगी इस 1 वाली place पर यहाँ 2 वाली place पर और यहाँ 3 वाली place पर तो हम उसे कैसे find कर सकते हैं इस पहली वाली value को अगर find करना हो तो हम 643 में अगर 175 minus करते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा यह first वाली value मिल जाएगी उसी तरीके से जब हम 1752 में से 114 घटा देंगे तो हमें दूसी value मिल जाएगी third वाली value 1149 में से 213 घटा देंगे तो हमें third value आजाएगी हम यह तीनों value find out कर लेते हैं यहाँ पर क्या आएगा 468 यहाँ पर क्या आजाएगा 1638 और यहाँ क्या आजाएगा यहाँ आपका आजाएगा 936 आप यह देख पाएगे कि यह जो तीनों value है इसमें हम find out करते हैं कि क्या common है इन तीनों value में जो common है वो यह है कि यह multiple है इसकी इस value की multiple हमें सौन भाते हैं यह 234 का multiple है आप देखेंगे यह two times होगा ठीक है इसी तरीके से यह multiple है इसका ठीक है यहाँ four times है इस तरीके से यह multiple है और यह जो value है 234 234 यह बड़ी है 213 से हमने 213 की condition ही क्यों देखी क्योंकि जो सबसे जादा सबसे बड़ा remainder आ रहा था वो 213 आ रहा था तो clear स्की बात थी कि जो value इससे बड़ी ही value होगी जिससे divide हम करेंगे तो हमें 213 remainder आएगा तो इस case में जो value है जिस value से हम divide कर रहे है वो क्या है 234 है और answer 3rd जो झालब आएगा